इंटरव्यू के आखिरी हिस्से में मैं आपसे आपके अपने जो पर्सनल इश्यूज हैं फैमिली के अंदर जो इश्यूज हैं या जो केसेस वगैरह हैं उस पर मैं थोड़ा सा आपके आपसे बात करना चाहूँगा। जब पिछले साल एफआईआर जो है सीबीआई ने दर्ज कराया आपके खिलाफ और लालू जी के खिलाफ जिसकी वजह से आपसे सफाया मांगा गया और फिर फिर कहा गया कि आप सरकार छोड़ दीजिए और फिर महागठबंधन जो है वो खत्म हो गया।
हाँ।
अब तब से लेके आज तक तकरीबन नौ दस महीने हो गए हैं। वो केस कहाँ तक आपके खिलाफ आगे बढ़ा है और जो आपके खिलाफ आरोप हैं ख़ास तौर पे जो रेलवे आईआरसीटीसी का जो होटल का जो मामला है वो किस हद तक मतलब जो है केस में दम है और कहाँ तक अभी मामला पहुँचा ये थोड़ा बता
आप देखिए सिंस 97 से लेके 2018 तक मेरे परिवार के कोई सदस्य नहीं बचे होंगे जिन पे मुकदमा नहीं चलना। और हमारे पिता, माता, मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरे बहन के ससुराल वाले, मेरे जीजा जी, ऐसा कोई नहीं होगा कि हम लोगों पे एक ही तरह का नहीं अलग अलग तरह के केस चले। मेरे भाई पे भी मर्डर का केस बीजेपी वालों ने कराया जो कल सुप्रीम कोर्ट से हम लोग जीते हैं, लेकिन कहीं भी मीडिया में नहीं आया। जब नाम चल रहा था तो मीडिया में बड़ा प्रचारित किया जा रहा था तेज प्रताप जी का नाम, लेकिन कल हम सुप्रीम कोर्ट से जीते हैं। आपको पता होगा डीए केस भी इन्होंने किया था, आफ्टर फॉर्डर स्कैम इन्होंने डीए केस भी किया था, वो भी हम सुप्रीम कोर्ट से जीत करके आए। डीए केस मतलब सुप्रीम कोर्ट कहती कि लालू जी और उनके परिवार के पास कोई पैसा नहीं। मेरा when I was thirteen fourteen years old, when I was minor, my name has been included in the FIR which you were mentioning कि आईआरसीटीसी, यानी तेरह चौदह साल का लड़का अगर रेलवे में घोटाले कर रहा था, होटल की डीलिंग कर रहा था, ज़मीन की डीलिंग कर रहा था, तो जब यही लड़का तेरह चौदह साल का अट्ठाईस साल का नौजवान हो जाता है, डेप्यूटी सीएम हो जाता है, तीन तीन मंत्रालय उसके पास होता है, तब तो हमको हजार करोड़ का घोटाला करना चाहिए था। अट्ठारह महीने हम नीतीश जी के साथ थे, एक काम मेरा गलत बता दे अगर हमने कोई गलत काम किया हो तो। हमने तो और टेंडर, ईओटी और वेरिएशंस की जो फाइल आती थी हमने कमेटी बना दी। अगर मेरे मन में अगर गलत करने की मंशा होती तो वो फाइल तो हम अपने पास मंगाते। हमने कमेटी बनाई, हम कैबिनेट लेकर गए प्रपोजल में, और नीतीश जी के खासम खास कैबिनेट में विरोध कर रहे थे। क्यों? क्योंकि उनका धंधा जो है था बंद हो रहा था। देखिए, ये लगातार जो पॉलिटिकल वेंडेटा के हिसाब से हम लोगों पे जो केस मुकदमा जो किया जा रहा है, ये लगातार चलता आ रहा है। सुशील मोदी जी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे तो सीबीआई रेड मारेगी, ईडी जांच करेगी, और सुशील मोदी कूद कूद के दिल्ली जाकर के अपने आकाओं को बोलते हैं कि हमको बचा लीजिए इस रीजन में, इनको फंसाइए, ये हम लोगों के खिलाफ बोल रहे हैं, तो होगी। हम लोग अगर किसी बीजेपी नेताओं के अगेंस्ट अगर हम कोई भी यहाँ गिरिराज सिंह के खिलाफ हमने सबूत पेश किया, सुशील मोदी जी के पूरे परिवार के खिलाफ पेश किया, नितीश कुमार जी ने संरक्षण दिया, उनके नॉलेज में था सृजन घोटाला, ये हमने प्रोसीडिंग की, लेकिन कोई जांच हो रहा है? नहीं हो रहा। क्यों?
अगर हमने गलती की है तो देश की सबसे बड़ी बड़ी एजेंसियाँ जाँच कर रही है, करने दीजिए। गलत होंगे तो कोर्ट होगा, सजा देगा। लेकिन भाई जाँच खाली हमारे ही परिवार का होता रहेगा पच्चीस सालों से, या औरों का भी होगा, इनका क्यों नहीं जाँच होता?
तो इस मामले में इस मामले में चार्जशीट की स्थिति अभी क्या है?
अभी तो कुछ हुआ नहीं और सुशील मोदी जी के पास तो बहुत प्रमाण था और देश की इतनी काबिल एजेंसियाँ जब हर एंगल से जाँच कर रही हैं, जब सबूत था तो चार्जशीट में देरी क्यों हो रही है? देरी इसलिए हो रही है क्योंकि इलेक्शन जब आएगी, टाइमिंग को देख करके ये चार्जशीट करेंगे, लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। जिस दिन ये चार्जशीट करेंगे, जो भी हम पे चार्जेस फ्रेम होंगे with evidence I do a press conference और सारी चीजों का जवाब हम देने का काम करेंगे। हम लोग जानते हैं हम लोग निर्दोष हैं। जो सच के रास्ते पे चलता है वो रास्ता कांटेदार होता है, वो हम लोग सब जानते हैं। लेकिन संघर्ष हमारे पिता ने जवानी से लेके बुढ़ापा तक अभी भी संघर्ष कर रहे हैं। छात्र आंदोलन से जेल में गए, जेपी मूवमेंट में जेल में गए, या बीजेपी की जो अघोषित इमरजेंसी है, तानाशाह के खिलाफ जो आवाज उठा रहे हैं, उसके वजह से जेल में गए। एक बड़ी एक बड़ी वजह मैंने आपको बीच में भी गिनाने का काम किया था कि बीच में जो नेशनल लेवल पे जो महागठबंधन बनाने की बात थी, उसको ब्रेक करने के लिए भी लालू जी के ऊपर बड़ा पॉलिटिकल वेंडेटा हुआ वो।
लेकिन चारा
और ये केस इसलिए भी मेरे को इंक्लूड किया गया कि नीतीश जी के लिए एक एक्सक्यूज ढूंढा जाए ताकि वो पब्लिक डोमेन में कह सके कि ये भ्रष्टाचारी, हम इनसे समझौता नहीं कर सकते। और उनके 75 परसेंट मंत्री यहाँ दागी हैं, उस पर एक्सप्लेनेशन नहीं मांगेंगे। इनके मंत्री बंगाल में जाकर के मारा पिट्टी करते होटल वालों के साथ, तो कार्रवाई नहीं करेंगे, तब अंतरात्मा नहीं जागेगी। खुद बीस हजार का जुर्माना हो गया नितिश कुमार जी पे चोरी के इंजाम में। एक JNU के छात्र का बुक चोरी कर लिया गया था और अपने नाम अपने नाम से उन्होंने छपवा दिया, कोर्ट ने जुर्माना दे दिया, उस पर एक्सप्लेनेशन नहीं देंगे।
प्लेजरिज्म वाला जी बिल्कुल।
खुद पे मर्डर केस चल रहा है, वो स्पीडी ट्रायल वो नहीं कराएँगे। अभी क्या केस चल रहा है? नीतीश कुमार वर्सेस बिहार गवर्नमेंट, यानी बिहार गवर्नमेंट भी नितिश कुमार है, नितिश कुमार ही बिहार गवर्नमेंट है। क्या जस्टिस मिलेगा? कुछ नहीं मिलने वाला। तो और जहाँ तक फॉर्डर स्कैम की बात है, उस समय मैं बताता हूँ,
हाँ क्योंकि चारों के चार केस में कोर्ट ने फैसला सुनाया लालू जी के खिलाफ।
नहीं नहीं देखिए लोअर कोर्ट का फैसला है, लोअर कोर्ट का फैसला है। कई हमने ऐसे भी फैसले हमने देखने का काम किया है जो हाई कोर्ट में आने के बाद बदल जाते हैं, या हाई कोर्ट के जो फैसले होते हैं सुप्रीम कोर्ट जाने के बाद बदल जाते हैं। There several examples. हम लोग हाई कोर्ट है और जो जुडिशली जो आर्किटेक्चर जो बना है, ठीक है, लोअर कोर्ट का फैसला है, सभी कोर्टों का सम्मान है, लेकिन हमारे पास विकल्प हैं। हम ऑलरेडी हाई कोर्ट में एक केस को सेम और सिमिलर केसेस को लेकर के गए हैं। और ये जो पहले जो था ये क्लब था, एक केस को लेकर के था, हाई कोर्ट से हम लोग जीत गए थे, लेकिन सीबीआई सुप्रीम कोर्ट गई, सुप्रीम कोर्ट का निर्णय हुआ कि ये अलग अलग केसेस चलेंगे, इसलिए अलग अलग हो रहा है।
इसलिए अलग अलग मुकदमे अलग अलग फैसले आ रहे हैं, ठीक।
मतलब एक मुर्गी को छह बार हलाल करो, इस तरह का भी चल रहा है।
अच्छा।
और हालाँकि जुडिशली है जो भी डिसीज़न है, हम लोग जो होगा कोर्ट के माध्यम में लीगल तरीके से हम लोग अपनी बातों को रखेंगे। और मुझे पूरा भरोसा है। आप बताइए नीतीश, ये सुशील मोदी जी शुरुआत किए थे मिट्टी घोटाले से, मेरे भाई को लेकर के। मिट्टी घोटाला हो गया, जो मॉल की ज़मीन की जो मिट्टी है वो जू में रखी जा रही है, यहाँ इतने करोड़ों का बेच दिया। क्या हुआ? फॉरेस्ट मिनिस्ट्री तो इन्हीं के पास है, क्यों नहीं जाँच करा लिया? और जो मिट्टी जो था टोटल जो उस प्रोजेक्ट पे लगना था वो सेंट्रल का ही योजना का था, दस लाख का मिट्टी लगना था। और जो मिट्टी जो दे रहा था वो खड़ा हो गया कॉन्ट्रैक्टर की मिट्टी मॉल से नहीं मेरे यहाँ से आ रहा है। और सारा प्रोसीजर जो है, कहाँ गए सुशील मोदी जी, गायब क्यों है? मिट्टी घोटाले में आप तो मिनिस्टर हो फॉरेस्ट मिनिस्ट्री के, अब तो आपको सजा देना चाहिए। मिट्टी मॉल करते रह गए, एक भूमिका रचा गया हम लोगों के खिलाफ, एक परसेप्शन क्रिएट करने के लिए पब्लिक डोमेन में, तो ये नेगेटिव परसेप्शन बने, ये कोशिश करते। लेकिन देखिए धीरे धीरे जो दूध का दूध और पानी का पानी आ रहा है। एक स्टेटमेंट आपने नहीं सुना होगा जो कल का सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया है मेरे भाई के खिलाफ, और वो क्यों हुआ था? मर्डर का भी चार्ज में डाल दिया मेरे भाई को।
वहाँ पे तस्वीर वहाँ तस्वीर भी तो एक मिली थी ना उसमें।
पर अब कोई केस छोड़ा ही नहीं ना, सारे मुकदमे तो हम लोगों पे कर रखे हैं, मर्डर तक जोड़ दिया हम लोगों पर, हम लोग अपराधी हो गए।
जी। जी। जी।
अब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि पॉलिटिकल वेंडेटा के हिसाब से अपराधी ये लोग नहीं है भाई, इनका कोई दूर दूर तक लेना देना नहीं है। और जो फोटो दिखा करके जो केस किया गया था मेरे भाई के, बीजेपी के सारे लीडर्स के साथ उस लड़के का फोटो है, लेकिन जाँच सिर्फ तेज प्रताप का हुआ। क्यों हुआ? रविशंकर जी का क्यों नहीं जाँच हुआ? उनके साथ फोटो था, उनके साथ तो डिनर कर रहे थे वो।
लेकिन आप लोग इस लेकिन आप लोग इस इन कार्रवाइयों को आसान करने देते क्योंकि सोहराबुद्दीन जैसे लोग भी आपके पार्टी में शामिल हैं जिनका रिकॉर्ड सबके सामने है।
आपके नकवी जी के साथ डिनर कर रहे थे, क्यों नहीं हुआ? नहीं, शहाबुद्दीन जी देखिए अभी वो जेल में है।
साबुद्दीन माफ़ कीजिए हाँ हाँ जी।
हाँ, शहाबुद्दीन जी जेल में है, तो वो जेल में है, उससे क्या है, क्या दिक्कत है? उनकी वाइफ जो है चुनाव लड़ती रही है। अब मेरे परिवार में अगर कोई दोषी है तो इसका मतलब मैं तो दोषी नहीं हूँ, और कानूनी प्रक्रिया से वो भी फाइट कर रहे हैं, इलेक्शन जो भी ये चुनाव आपका कोर्ट में जो मुकदमा है वो फाइट कर रहे हैं। अगर जो भी होगा वो तो कोर्ट का निर्णय है, लेकिन वो तो जेल में है। लेकिन बीजेपी के लोग जो अपराध करके जेल नहीं जाते बल्कि और मेवा और प्रमोशन जिनको मिलता है वो उन पर जाँच तक नहीं होती है। तो ये दुर्भाग्य है ना। हम तो ये कह रहे हैं, इफ हमने कोई गलती की है तो हमको सजा दो, जाँच करो। और ये जो भी कर रहे हैं, I welcome them also and we have supported all the agency also, all my family members also supported. लेकिन सिर्फ जाँच मेरे पे होगा या जय शाह पे भी होगा जाँच? जाँच गिरिराज सिंह पे होगा या सुशील मोदी जी पे भी होगा? राफेल डील वाली जाँच होगी कि नहीं होगी? ललित मोदी, नीरव मोदी सब भाग जाते हैं, सफेद धन देश का विदेश ले जाते हैं, काला धन तो छोड़ दीजिए आने लाने के बाद, जो सफेद धन है वो विदेश चला जाता है। तो चौकीदार जी कैसी चौकीदारी कर रहे हैं तो हम लोगों को पता है, दिख रहा है।
आप आपने परसेप्शन की बात की तेजस्वी।
एक बड़ा प्यारा तस्वीर है लालू जी और राबड़ी देवी जी का, शायद गोद में आप भी हैं उसमें, एक छोटे से कमरे में, शायद 71 या 72 की तस्वीर है, हो सकता है कि उससे पहले की तस्वीर हो।
वो जब सीएम बने थे तो छः महीने तक we stayed in a servant quarter.
हाँ।
उस समय मेरा एक एक आध साल उम्र होगा और वो तब की तस्वीर है।
अच्छा वो तब की तस्वीर है। जी जी।
तो वो जो पापा जब पटना आए थे, क्योंकि मेरे जो चाचा थे वो आपके वेटनरी जो हॉस्पिटल या वेटनरी जो फार्म्स वगैरह जो होते हैं वहाँ वो काम करते थे एज अ चपरासी। तो जो सर्वेंट क्वार्टर जो मिला था लालू जी क्योंकि यहाँ आए पटना यूनिवर्सिटी में पढ़े लिखे यहीं से, तो वही हम लोग जो थे वही वही रहा करते। तो मेरी आठ बहनें मेरे से जितने हैं सब हम लोग वहीं पैदा हुए। बस मेरी जो छोटी बहन थी 90 के बाद वो जब लालू जी चीफ मिनिस्टर और जब हम लोग सीएम हाउस में जब शिफ्ट कर गए थे तो वो पैदा हुई।
नहीं, लेकिन उसी से जुड़ा हुआ मेरा सवाल था कि परिवार का वो दृश्य, और आज जब हम आपसे मिलते हैं या मीशा जी या और भी लोग हैं आपके परिवार में, तो अब एक संपन्न परिवार आप लोग हैं, पब्लिक के मन में सवाल तो उठेगा कि भाई कहाँ वो कहाँ ये, तो परसेप्शन की लड़ाई आप मानते हैं? मतलब भले ही सुप्रीम कोर्ट ने डीए केस में कह दिया कि इसमें कुछ, आप कह रहे थे कि इसमें कुछ नहीं, लेकिन फिर भी एक परसेप्शन है कि because of Lalu ji proximity to power, CM रहे तो इसीलिए जो है फैमिली को फायदा मिला।
नहीं नहीं, फायदा मिला सीएम रहने से तो आप प्रूफ भी तो कीजिएगा ना। सुप्रीम कोर्ट से तो डीए केस हम क्लियर रोल नहीं है। और I was being as a cricketer, पूछते भाई तेजस्वी कहाँ से पैसे लाता है, कहाँ से इसने ज़मीन खरीद लिया या शेयर खरीद लिया। तेरह साल की उम्र से हम क्रिकेट खेल रहे हैं। मेरा पहला मैच का सैलरी छः हज़ार था उस ज़माने में जब मैं तेरह साल का था। तेरह under thirteen, under fifteen, under seventeen, under nineteen, Ranji trophy first class, under nineteen Indian team, IPL contract, कितने पैसे मिलते हैं अरुण जेटली जी सब लोग जानते होंगे एक क्रिकेटर्स को। तो हम तो पैसा वहाँ से भी कमाए, हमने परफॉर्म भी किया। मेरे जितने भाई बहन हैं सब लोग अलग अलग हैं, सबकी अपनी अलग अलग फैमिली है, सबके अपने हस्बैंड है। तो अपना कोई भी फैमिली हो, चाहे गरीब से गरीब हो या कोई भी चाहेगा, जब हम पॉलिटिक्स में नहीं थे, जब कुछ नहीं था, तब का ये सारा है। When I came into the politics, I have been resigned from everything. तो ये सारी चीज़ें एक परसेप्शन एक क्रिएट किया गया, एक प्रोपोगंडा बनाया गया। मतलब उनकी यही सोच है कि जो पैदल चलता था वो पैदल ही चले, क्योंकि कुछ लोग जो गाड़ी में चलते थे, जो ऑर्डर दिया करते थे, वो ऑर्डर देना बंद हो गया लालू जी के नब्बे के बाद मुख्यमंत्री बनना। मतलब जो मंदिर में पूजा करने का जिनको अधिकार नहीं था, कुआँ में से पानी निकालने का अधिकार नहीं था, वो लोग अभी भी मानसिकता के लोग हैं और चाहते हैं कि ये लोग वही काम करें, ये हम लोग जैसे ना बने। तो उनको तकलीफ होती है जब हम लोग अपने पैरों पर अपने हिसाब से राजनीति में हों या कहीं भी हों, हम लोगों ने काम किया, मेहनत किया, हम लोग इस आधार पे आए हैं। अगर कोई गलत किया तो उसकी तो जांच चल ही रही है ना, तो जो होगा वो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। लेकिन मेरा वही सवाल फिर से आता है कि एक ही फैमिली की बात की जाएगी, लालू जी की तो आपने हर तरह की तस्वीरें देखी होंगी, छात्र आंदोलन से लेकर के वेटनरी कॉलेज में सर्वेंट क्वार्टर में रहते हुए, लेकिन नरेंद्र मोदी जी का तो मैंने चाय बेचते हुए फ़ोटो नहीं देखा। बाकी सारी तस्वीरें हैं। पंद्रह लाख का सूट तो पहले नहीं पहनते थे, लेकिन आप पंद्रह लाख का सूट पहनते हैं और एक दिन में कितने सूटें बदलते हैं, वो भी हमने देखा है। तो ये है परसेप्शन मोदी जी पहने तो बहुत अच्छे हैं, हम लोग अगर थोड़े ठीक ठाक रहे तो बहुत बुरा। तो देखिए ये परसेप्शन जो है एक मेंटालिटी कुछ लोगों की है और वो मार्केट में इस तरह का मार्केटिंग करते हैं। आज लोगों को तकलीफ हो रही है सोशल मीडिया में, क्योंकि हम तो मानते हैं कि भाई एक मेरा एक ही माध्यम है सोशल मीडिया जहां हम अपनी बात को रख सकते हैं और एक पब्लिक से जुड़ने का भी एक अच्छा प्लेटफॉर्म है। लेकिन अब मोदी जी का और बीजेपी के लोगों का परसेप्शन इतना खराब हो गया है सोशल मीडिया में, क्योंकि ये लोग जहर फैलाते थे, अब उनको आईना दिखाया जा रहा है, उनको जवाब मिल रहा है वहाँ, तो लोगों को तकलीफ हो रही है। तो ये तो चलता रहेगा। देखिए राजनीति में आए हैं, अगर आप उनके जगह पे बैठ जाओगे, जनता बैठा देगी, खुद से नहीं बैठोगे, जनता बैठा देगी। और हम तो पहली बार चुनाव लड़े, पब्लिक तो हमारे साथ ही दिखी। आप बता दीजिए ना, लालू जी के अगेंस्ट का पब्लिक रहे, हमेशा रहे, पंद्रह साल ऐसे ही तो नहीं जिताया। फिर यूपीए में हम लोग रहे, फिर अभी महागठबंधन बना तब हम लोगों ने जीता, पहली बार चुनाव जीते। तो कोई हम अपने मर्जी से तो हम तो बैठे हुए नहीं है, हम अब लीडर ऑफ ऑपोजिशन हैं तो अपने मर्जी से तो है नहीं, हमको लोगों ने चुना है, हम तो चुन करके आए हैं। जो लोग परिवारवाद की भी आरोप लगाते थे शुरू में, प्रधानमंत्री भी परिवारवाद की बात करते थे, हम तो उनको कहते हैं कि हम तैयार हैं, I will resign from everything, लेकिन मेरे से पहले जो इन्होंने परिवारवाद किया है कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक, उनका तो रेजिग्नेशन करवाओ। वो तो एफिडेविट पे लिखे कि राजनीति में नहीं आएँगे, हम भी रिजाइन कर देंगे। मतलब मेरे लिए अलग कानून होगा, उनके लिए अलग कानून होगा, ये तो नहीं चलेगा। कीर्ति आज़ाद जी हों या भागवत झा आज़ाद के बेटे कीर्ति झा आज़ाद हों, नीतीश मिश्रा हों, अगर ये मुख्यमंत्री के बेटे ये राजनीति में नहीं है क्या? इन पे तो कोई सवाल नहीं पूछा, तो मेरे पे क्यों पूछ रहे हो? अनुराग ठाकुर कौन है, राजनाथ सिंह के बेटे कौन है, आपके जितने मुख्यमंत्री राजस्थान से मध्य प्रदेश उनके बेटे, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री उनके बेटे, ये आते हैं तो बहुत अच्छी बात होती है। तो ये देखिए इस तरह का नहीं होना चाहिए। और बिहार में तो कितने बेटों इस बार चुनाव लड़े, कितने नेताओं के, ये जो दंगा जो भड़का रहे हैं, या अश्विनी चौबे के बेटे, ये भी लड़े थे, हार गए थे। अब हार गए हैं तो कोई उपाय नहीं बचा है तो दंगा कराओ। तो ये लोग भी तो वंशवाद की राजनीति करते हैं, तो ये क्यों नहीं खत्म करते हैं? ये तो पहले से है हमसे।
अब से आखिरी सवाल कि 2020 में बल्कि आरजेडी ने घोषित कर दिया कि आप सीएम कैंडिडेट हैं 2020 में आप आप आरजेडी का नेतृत्व करेंगे। एक बहुत बड़ी चुनौती शायद आपके सामने ये रहेगा कि जहाँ तक लोग लालू जी और राबड़ी देवी जी के कार्यकाल की बात करते हैं तो वो जंगल राज जुमला जुड़ जाता है उससे। इस परसेप्शन को आप कैसे दूर हटाएँगे और किस तरह से आप लोगों को कन्विंस करेंगे कि तेजस्वी की जो हुकूमत है वो उस जंगल राज, भले ही वो हकीकत हो या ना हो, इस आप आप इस चीज को शायद ना मानेंगे, लेकिन उससे एकदम हटके अलग किस्म की सरकार बनेगी।
नहीं, हम मानते हैं परसेप्शन ऐसा बनाया गया और इसका हम लोगों को काफ़ी नुकसान भी हुआ, क्योंकि हम लोग मार्केटिंग में एक्सपर्ट बीजेपी के जैसे नहीं थे। लालू जी ने जो रेलवे में काम किया होगा, शायद ही हिंदुस्तान का कोई रेल मंत्री आज तक ऐसा किया होगा। हम अगर गिनाने लग जाएँ तो मेरे उंगलियों पर है। एक उदाहरण है, हमने तो अल्पसंख्यक वालों में भी गिना दिया क्या क्या काम किया। वैसे जितने विश्वविद्यालय बिहार में बने आज तक उतना किसी और सरकार ने नहीं बनाने का काम किया। परमानेंट नौकरियाँ शिक्षकों की अगर हुई आखिरी बार तो लालू जी और राबड़ी देवी जी के समय में हुआ। उसके बाद नियोजित नियोजित है, उसमें भी लोग संतुष्ट नहीं है, आंदोलन पे घूमते हैं। जो स्कूल बनाना, दलितों को अपलिफ्ट करना, और उस समय भी यूएन ने तारीफ की थी, सोशल जस्टिस का भी एक क्राइटेरिया होता है ऑल ओवर डेवलपमेंट को देख के, तो 35 आंकड़े सोशल जस्टिस को, उस समय की मांग अलग थी, अब की अलग है, अब डेवलपमेंट ओरिएंटेड। जब लालू जी रेल मंत्री बने तो उन्होंने क्या काम किया, हर बजट में भाड़ा कम किया, कभी भी भाड़ा नहीं बढ़ाया। नब्बे हज़ार करोड़ का मुनाफा पूरे रेलवे को दिलाया गया। आईआईटी, आईआईएम के लोग हों या एनसीईआरटी के हों या हार्वर्ड के हों, लोगों ने मैनेजमेंट गुरु के नाम से जाना गया। लालू जी जितने कूली जिनकी नौकरियाँ नहीं लगती थी उनकी परमानेंट नौकरियाँ लगाने का काम किया। बिहार जैसे राज्य को कभी कारखाना नहीं मिलता था, पांच-पांच फैक्ट्री रेलवेज के लालू जी ने देने का काम किया। तो ये तो एक चीज़ों में उदाहरण, आप किसी नेता से पूछ लीजिए कि और लोगों ने क्या किया। जो हमारी सरकार में, हम तो अभी कुछ दिन बाद हम आरोप पत्र जारी करने वाले हैं, ये डबल इंजन की सरकार जो है चोर दरवाजे से आई हुई, सारी चीज़ देखेंगे। हम तो खुलेआम चुनौती भी देते हैं। अगर आंकड़ों पे बात कीजिएगा तो लालू जी और उनके रीजन में जितना काम हुआ हम आंकड़े देने के लिए तैयार हैं, लेकिन आप एक जगह समय तो तय कर दीजिए। लेकिन कभी भी आप मेरा ट्विटर हैंडल देखिएगा तो I have challenge many times, मगर कोई तैयार नहीं होता। क्यों नहीं होता? हाउस में when I ask questions तो किसी के पास जवाब नहीं होता। आज भी नितिश कुमार जी तेरह साल हो गया मुख्यमंत्री रहते हैं, पंद्रह साल का जिक्र करते हैं, अभी भी भूले नहीं हैं, लेकिन तेरह साल में अभी तक आप पानी पहुंचा रहे हो, सड़क ही बना रहे हो, बिजली पहुंचा रहे हो, इंडस्ट्री आ नहीं रही है, लॉ एंड ऑर्डर सुधर नहीं रहा है, आप कर क्या रहे हैं फिर? लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा, किसानों को कर्ज माफी नहीं हो रहा, इंदिरा आवास नहीं मिल रही, बिहार को जो पक्ष जो विशेष राज्य का दर्जा मिलना था वो नहीं दिला पा रहे, अपनी ही अलायंस की सरकार है केंद्र में डबल इंजन की, तो कर क्या रहे हैं बिहार में, क्या हो रहा है भाई?
पुरानी बातें जो परसेप्शन था उसी का हवाला देते हैं, ये जंगल राज है, ये जंगल राज है। बिहार में जितना क्राइम रेट एनसीआरबी का आंकड़ा देख लीजिए, बढ़ा है इस बार ये सरकार आने के बाद। मेरा तो आंकड़ा है नहीं, तो आंकड़ों पे बात करें। परसेप्शन तो जो बदलता है बदलता है, उसमें हम तो बोले मार्केटिंग एक्सपर्ट हम लोग नहीं रहे, हम लोगों को वो भी करना चाहिए था, लोगों को बताना चाहिए था। जो एड, जो अभी बिहार सरकार जितना एड में खर्चा कर रही है, शायद हम लोग कर लिए होते तो शायद परसेप्शन नहीं होता।
तेजस्वी, आपने बहुत वक्त दिया हमको वायर से बात करने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद, धन्यवाद, thank you.